हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों, फेस्टिवल आ चुके हैं और हम तरह तरह की recipes बनाते हैं, सब्जियां बनाते हैं, पूड़ी, पराठा, कचौड़ी, नान, सभी को ट्राई करते हैं। लेकिन आज आप एक बार इस रेसिपी को इस फेस्टिवल में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप सभी नान, पराठा, पूड़ी सब भूल जाइएगा इसको एक बार बनाने और खाने के बाद। तो और इसमें हम बनाएंगे चटनी, वो भी इंस्टेंट चटनी, नींबू की चटनी बनाएंगे, जिसे आप तुरंत बनाइए और तुरंत खाइए, बिल्कुल भी ये कड़वा नहीं लगता है। तो चलिए इस रेसिपीज़ को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ नींबू लिया है। नींबू मैंने यहाँ पर एक पाव नींबू लिया है। नींबू को अच्छे से धो लिया है, धोकर कपड़े से साफ़ कर लिया है, इसका पोंछ लिया ताकि पानी एकदम सूख जाए। आपके पास समय हो तो आप पहले से ही इसको धोकर रख दीजिएगा, जिससे कि पानी इसका सूख जाए। अब इसको चार से आठ आठ टुकड़े करके इसके सारे बीज को निकाल लेंगे और निकाल कर एक ग्राइंडर जार में इसको डालकर इसको पेस्ट बना लेंगे। एकदम दरदरा पेस्ट बनाना है, बहुत अधिक फाइन नहीं पीसना है, बस हल्का सा दरदरा रहे ऐसा ही पीसना है। आप चाहें तो इसका पेस्ट बना सकती हैं, लेकिन वो अच्छा नहीं लगेगा, तो आप हल्का सा दरदरा ही रखिएगा। देखिए इस तरह से। आप इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेते हैं। अब जब ये हमारा निकल जाए तब तक हम क्या करते हैं, गैस पे एक कढ़ाई या पैन चढ़ाते हैं, उसमें कुछ मसाले हैं उसको डालकर भून लेते हैं। देखिए मैंने सरसों दो चम्मच सरसों लिया है, एक चम्मच धनिया, हाफ चम्मच मेथी, एक छोटा चम्मच अजवाइन, मंगरेल, सौंफ और जीरा, लाल मिर्च और थोड़ी सी काली मिर्च। इन सभी को डालकर अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। धीमी आंच पर रोस्ट करना है इसको, इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस इसकी खुशबू आए तब तक इसको भूनना है। बस एक से डेढ़ मिनट तक ही भूनना है आपको, ज़्यादा नहीं भूनना है। इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, इसकी नमी भी ख़त्म हो जाए और इसकी खुशबू भी आ जाए, बस इतना ही रखना है। इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब एक पैन, उसी पैन में अब डालते हैं एक बड़ा चम्मच तेल। और यहाँ पर मैंने देखिए मिर्ची लिया था, मिर्ची को भी मैंने गोल गोल इस तरह से छोटा छोटा टुकड़ा काट लिया था और काट कर इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए भुनेंगे। इसका कलर नहीं चेंज हो तब तक इसको भूनना है। इसकी भी आंच आप मीडियम ही रखिएगा। अब इसमें हमने जो पीस कर रखा था ना नींबू, उस नींबू को इसमें डालेंगे और डालकर इसे मिक्स करेंगे। देखिए इसको यहाँ पे भूनना है तब तक जब तक ये हल्का सा ये सूख ना जाए, यानी कि इसका पानी सूख ना जाए। इसका पानी है ना, इसमें नींबू का पानी रहता है, तो वो सूख जाएगा ना तो हमारा जो चटनी है वो बहुत जल्दी तैयार होगा, बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। अब इसमें हल्दी डाल देंगे जिससे इसका कलर बहुत प्यारा है। चटनी में, अचार में यदि कलर आता है तो देखकर ही मुंह में पानी आ जाता है। अब इसमें नमक डालना है। नमक में डालने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं कीजिएगा। नींबू में तो वैसे भी नमक ज़्यादा पड़ता है क्योंकि वो खट्टा होता है, और अचार चटनी में नमक ज़्यादा थोड़ा डालने से टेस्ट भी अच्छा आता है और वह जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। देखिए हमारी ये जो है वो चटनी जो है वो फिफ्टी परसेंट बन गई है। अब इसे एक तरफ निकाल लेंगे, इसका पानी एकदम सूख गया है। अब इसको एक तरफ निकाल कर एक अच्छे एक बड़े बाउल में रख लेते हैं। अब इसी पैन को साफ़ कर लेंगे और साफ़ करके गैस पे चढ़ा देते हैं। तब तक हमारे जो मसाले हैं ना, मसाले हमारे भून गए हैं, सूख गए हैं, सॉरी <laughs> ठंडे हो गए हैं। अब इसे पीस लेते हैं।
एकदम फाइन इसको नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा ही रखना है। देखिए जैसे हमारे अचार में मसाले रहते हैं ना दरदरा, बस उसी तरह से इसके मसाले होने चाहिए। पैन हमारा गर्म हो गया है, अब इसमें डालेंगे तेल। इसमें बड़ा दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डालिएगा, यदि आपकी क्वांटिटी ज़्यादा हो तो तेल ज़्यादा डालिएगा। इसमें हींग डालेंगे और डालेंगे कश्मीरी मिर्च, इससे कलर बहुत प्यारा आएगा। अब इसमें जो हमने मसाले पीस के रखे थे ना, उस मसाले को इसमें डाल देंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे, क्योंकि तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें यदि मसाले डालेंगे और फ्लेम ऑन रहेगा तो हमारे मसाले जल जाएँगे। इसको फ्लेम हमने बंद कर दिया है और बस उसी समय एग्जैक्ट बस इसको निकाल कर और हम उस पेस्ट में डाल देंगे। बिल्कुल भी रखना नहीं है, फ्लेम पे नहीं रखना है, गैस पे नहीं रखना है, बस डालना है, बस उसको चलाना है और चलाकर इसमें डालकर मिक्स कर लेना है, यानी कि उसको पकाना नहीं है। देखिए हमारी जो चटनी है वो एकदम बनकर रेडी होने वाली है। हमने मिक्स कर लिया है। यदि आपको इस समय लगे कि तेल कम है तो थोड़ा सा तेल गर्म करके फिर से इसमें डाल सकते हैं। हमारी चटनी जो है वो बनकर रेडी हो गई है। आप इसे कांच के कंटेनर में रख दीजिए, जार में रख दीजिए। ये काफ़ी दिनों तक चलेगी, सालों साल चलेगी, ये ख़राब नहीं होगी। और यदि आपको अभी खाना है तो बस अभी आप निकालिए जार में से और निकाल कर आराम से पूरी पराठे के साथ खाइए, सर्व कीजिए और पूछिए, जिसको भी आप दे रही हैं उसको पूछिए कि क्या ये सचमुच इंस्टेंट चटनी बनी है, यानी कि कड़वा नहीं लग रहा है। तो आपको जवाब मिलेगा जी हाँ, बिल्कुल भी कड़वा नहीं लग रहा है, बहुत टेस्टी बना है। यहाँ पर मैंने दो कटोरी आटा लिया है, आज हम आटे से बनाएँगे और इसमें एक चम्मच, बड़ा चम्मच से एक चम्मच मैंने तेल डाला है। ये एकदम ऑप्शनल है, आपकी इच्छा हो तो डालिएगा, वरना बिल्कुल भी आप जैसे रोटी का आटा हम लोग गूँथते हैं ना, बस वैसा ही आटा, एकदम सिंपल आटा इस गूँथना है, कुछ नहीं इसमें डालना है। मैंने थोड़ा सा टेस्ट और अच्छा लाने के लिए और थोड़ा सा खस्ता करने के लिए यहाँ पर मैंने एक चम्मच तेल डाला है। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसके बगैर भी आटा को गूँथ सकती हैं। और आटा को गूँथते हुए एकदम आटे के जैसा इसका डो तैयार करेंगे, हल्का सा कड़ा रखेंगे जिससे कि ये क्रिस्पी होए। थोड़ा सा हमने इसे ढक के रख दिया था दस मिनट के लिए। अब हमारा आटा जो है वो फूल गया है। अब इसे एक बार फिर से मार लेते हैं और मार कर रख लेते हैं। अब एक लोई लेते हैं। लोई जो है वो रोटी के आटे से थोड़ा सा बड़ा रहेगा, क्योंकि तभी तो हमारा जो ये पराठा आज हम बना रहे हैं वो पराठा बनेगा ना मन मुताबिक डिज़ाइन वाली। तो देखिए इस तरह से हमने बेल लिया है और बेल कर हमने इसमें हाफ चम्मच तेल लिया है। तेल लेके इसमें थोड़ा सा मिर्ची डालेंगे, या आप अपने अनुसार यहाँ पर कुछ भी डाल सकती हैं। मैंने यहाँ थोड़ा सी मिर्ची डाला है, मिर्ची पाउडर सॉरी। अब इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी। आपके पास यदि कस्तूरी मेथी ना हो और धनिया पत्ता हो तो आप यहाँ पर धनिया पत्ता भी डाल सकती हैं, या आप धनिया पत्ता और कस्तूरी मेथी दोनों डाल सकती हैं। अब इस तरह से देखिए हम मोड़ लेंगे।
जैसे लच्छा पराठा बनाते हैं ना, वैसा नहीं, बस इस तरह से गोल गोल मोड़ के इसे दबाते हुए इसके किनारों को हम क्या करेंगे, इसे चिपका देंगे और चिपका कर थोड़ा सा इसको पतला कर लेंगे, ऐसे ऐसे घुमा लेंगे, घुमा कर थोड़ा सा पतला हो जाए। अब पतला होने के बाद इसको देखिए इस तरह से मोड़ लेंगे, ये देखिए जैसे वीडियो में दिख रहा है ना, बस ऐसा ही मोड़ना है और इसके पीछे के हिस्से को ले जाकर पीछे दबा देना है। और बस हमारी जो लोई है वो एकदम परफेक्ट हमारे बनने के लिए रेडी हो गई है। अब आप इसे बेल लीजिए। थोड़ा सा इसका जो मोटाई है, थिकनेस है, वो थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए, यानी कि नॉर्मल पराठे पूड़ी से, रोटी से थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए। देखिए हमारी ये जो है वो बन गई है, बेल लिया हमने। अब एक तवा चढ़ाते हैं, तवा चढ़ाकर इसको सेंक लेते हैं। हल्का सा जब गर्म हो जाए तब इसको पलट लेना है। अब पलटने के बाद देखिए इस तरह से ये चिमटे से इसको इस तरह से हाँ ऐसे कर लेंगे। देखिए वीडियो में देख रहे हैं ना, बस इस तरह से मिलाकर इसको दबा देंगे, लेके दबा देना है, लेके ऐसे दबा देना है। एक डिज़ाइन बन जाएगा आपको ये, उसमें रोटी में। देखिए इस तरह से डिज़ाइन बन गया। आप इसे हाथ से भी कर सकती हैं, यदि बहुत आँच को कम कर दीजिएगा और चाहे तो हाथ से भी दोनों चुटकियों से मिला मिला कर इस तरह से बना सकती हैं ये। अब इसमें तेल डालेंगे, तेल डालकर इसे एक पराठे की तरह सेंक लेंगे अच्छे से। ये इतना क्रिस्पी बनता है आपको कि आप विश्वास नहीं कीजिएगा। ये आप एक, एक बार इसे खाइएगा ना तो आप नान तंदूरी सब भूल जाइएगा। इतना क्रिस्पी, इतना टेस्टी कि आप इसे किसी के संग भी खा सकती हैं। इसके लिए कोई भी मतलब सब्जी की या चटनी की किसी की चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप इसको ऐसे भी खा सकती हैं। हाँ, यहाँ पे एक बार और मैं बोलूँगी, एक बात और बोलूँगी, आपको यदि इसमें नमक डालना है तो आप नमक भी डाल सकती हैं। आराम से इसमें नमक डाल के इसको बनाया जा सकता है और चटनी और अचार किसी के संग भी इसको खाया जा सकता है। देखिए हमारा जो है वो बातों बातों में हमारा जो पराठा है वो सीख गया है। देखिए कितना खूबसूरत भी लग रहा है देखने में और कितना ये कड़ा कड़ा लग रहा है ना, क्रिस्पी जैसा लग रहा है। देखिए अभी भी तेल जो है वो उसमें पक रहा है, हमारे जो रोटी वो पक रहा है। देखिए इसी तरह मैं आपको दूसरा दिखाती हूँ। दूसरा भी इसी तरह से डालेंगे, डालकर बस एक मिनट के बाद इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद देखिए इस तरह से जो चिमटा होता है ना, इस चिमटे से भी आप इसको इस तरह से दबा दबा कर इसका एक डिज़ाइन तैयार कर सकती हैं इस तरह से, या फिर आप चुटकियों से भी कर सकती हैं। इसमें भी तेल डालकर अच्छे से पराठे की तरह सेंक लेंगे। आप सभी को यदि मेरा थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आ रहा हो, थोड़ी सी भी रेसिपी पसंद आ रही हो, तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे रेसिपी को, मेरे वीडियो को आप लाइक कीजिए। यदि आपको पसंद आए और आप चाहें कि, कि हमारा फैमिली भी ये देखे, हमारे दोस्त भी ये देखे, तो आप उनको प्लीज़ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। देखिए हमारे जो पराठे हैं वो रेडी हो गए हैं।
एकदम खाने के लिए तैयार है। आप इसे पराठ, इस पराठे को चटनी के साथ या फिर हमने जो आज चटनी बनाई है ये नींबू की, इस चटनी के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है, बहुत अमेजिंग है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर सकती हैं इस चटनी को। अचार भी इसको कह सकती हैं, इसको सालों भर आप स्टोर करके रख सकती हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आज मैंने तरोई की सब्ज़ी बनाई थी, यानी कि नेनुआ की सब्ज़ी बनाई थी। हम इसके साथ भी खा सकते हैं, यानी कि ये जो पराठा है ना, ये इतना उम्दा किस्म का पराठा है कि आप इसे नॉर्मल सब्ज़ी के साथ भी यदि खाएँगे ना तो स्वाद दो गुना बढ़ जाएगा। आज मैंने तरोई की सब्ज़ी बनाई थी, इसके संग भी बहुत टेस्टी लग रहा था। ये तो सब्ज़ी हो गई, आप चटनी के साथ खाइए, आप अचार के साथ खाइए, दही के साथ खाइए, रायता के साथ खाइए, किसी के संग भी खाइए। एक बार फिर से आप सभी को यदि मेरी रेसिपी पसंद आए, मेरे वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। और एक बार फिर आप सभी को मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।